हेलो एब्रीवन कैसे हो आप सब आई होप आप सब ठीक होंगे तो आज मेरे हस्बन का बड़े है तो मैं बनाने जा रही हूँ केक तो उसके लिए ले लिया है मैंने एक कटोरा और उसमें थोड़ा सा लगा दिया है घी और इसके बाद लिये है मैंने कुछ औरियो की विस्केट तो इस बीच की क्रीम निकाल देंगे यह इसको बाद में यूज करेंगे और ले लेंगे मिक्सर जाड और यह विस्केट डाल के इनको पीस लेंगे और यह विस्केट के साथ मैंने थोड़े से पारलेजी भी विस्केट लिये है तो यह हमारा चूरा बनके तयार हो गया है अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा दूद, थोड़ा ही डालेंगे और इसको पीस लेंगे फिर से, तो ये हमारा बैटर बनके हो गया है तैयार, तो इसको हम निकाल लेंगे, इसको निकालने के बाद इसमें हम डालेंगे इनू, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और इसको पकाने के लिए हमने गैस में चड़ा दिया है तवा, और उसके उपर रख दिया है कैटोरा, और धकन से ढख देंगे, और इसके उपर से रख देंगे कपड़ा, ताकि इसकी गैस बाहर न निकले, गर्माहट, और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे, 25 से 30 मिनट के लिए, 25 से 30 मिनट के बाद हमारा केक बनके तयार हो गया है, तो इसको हम निकाल लेंगे, तो ये अच्छे से पक चुका है, अब इसके उपर, फ्रेस क्रीम में मैंने चोकलेट पिगला ली थी, तो इसको उपर से फैला देंगे, अच्छे से, ताकि सब जगे अच्छे से लग है, तो हमारा केक बनके हो गया है, तयार, तो बताइए कैसा लग रहा है, तो इसको रख देते हैं हम फ्रिज में, और मिलते हैं आपको थोड़ी देर में, तो मैं तयार हो गई हूँ, तो अब चलते हैं, केक कटिये, चलो दिखाती हूँ, किट्टू तयार हुआ की नहीं, चलते हैं, चलते हैं, चलते हैं, चलते हैं, और यह रहा हमारा केक, मैंने थोड़ी सी डेकुरेशन कर रखी है, मैं तयार हुआ आए ओब कर रिंदेतों आपनार और मैं तया रहा हुआ है, अपी बुटे यूल यूल के टो, के टू, के चू, के चू और ये रहा हमारा डिनर तो आप भी आजाएए सब लोग करते हैं डिनर तो कैसा लगा आज का वीडियो वीडियो पसंद आया तो लाइक करें सस्क्राइब करें मिलते हैं आपको निष्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई प्यान आपको निष्टाः वीडियो